बोल साईनाथ महाराज की जय। ओम साई राम, जय साई राम। Sai Geeta Sai Geeta चैनल के माध्यम से तो साईं भक्तों, मैं आप लोगों को धन्यवाद करती हूँ, आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। आपने इस चैनल को सब्सक्राइब किया और इस चैनल को इतना प्यार दिया, बाबा के लिए इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स किए। ओम साई राम, जय साई राम। और साईं भक्तों, आप लोगों ने पूछा था कि दीदी जो आपने अभी मंदिर दिखाया था वो कहाँ पर है? तो साईं भक्तों, मैंने बहुत सारे मंदिर दिखाए हैं। आप किस मंदिर के बारे में पूछ रहे थे, लेकिन फिर भी मैंने जो अभी फ़िलहाल में मंदिर दिखाया है वो जनकपुरी वी वन में है, नियर बाई चर्च, गुरुद्वारा, मंदिर, सत्संग भवन और साईं मंदिर सब एक साथ हैं। तो साईं भक्तों, अगर आप बाबा के दर्शन करना चाहते हैं तो आप इस जगह पर ज़रूर आएँ। बाबा हर किसी की इच्छा पूरी करते हैं और बाबा हर जगह पर हैं। आप जहाँ भी याद करेंगे बाबा वहीं आपके साथ हैं। साईं भक्तों, आप लोग मुझसे कहते हैं कि दीदी ऊदी चाहिए, तो मैं आप लोगों से कहूँगी कि ठीक है, मैं आप लोगों को ऊदी भेज देती हूँ। लेकिन साईं भक्तों, अगर आपके आसपास आपको ऊदी मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, आप वहाँ से ऊदी ले सकते हैं। बहुत से भक्त ऐसे हैं, कहते हैं नहीं दीदी हमें शिरडी की ऊदी चाहिए। तो साईं भक्तों, ऐसा कुछ नहीं है, ऊदी शिरडी की हो या किसी भी मंदिर की हो, ऊदी ऊदी है, क्योंकि वो बाबा की है। बाबा हर जगह हैं, शिरडी में ही नहीं, हर मंदिर में, हर अपने भक्त के घर पर, हर जगह साईं जी हैं। बहुत से लोगों के साथ ऐसे ऐसे चमत्कार होते हैं कि उनके घर में कभी अगरबत्ती की खुशबू आ रही है, कभी उनको जैसे हलवा बनना है उसकी खुशबू आ रही है, किसी के साथ फूलों की इतनी खुशबू आ रही है। तो साईं भक्तों, मैं आप लोगों से यही कहूँगी कि आपके साथ बाबा हैं, बाबा आप पर कृपा कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो अपने हर साईं भक्त के साथ हैं। आप जहाँ भी हैं आपके साथ बाबा खड़े हैं। आपको हिम्मत नहीं हारनी, आपको बाबा पर विश्वास बनाए रखना है, सब्र, श्रद्धा और विश्वास। साईं भक्तों, मेरे बाबा कहते हैं कि मैं सारे काम करता हूँ, लेकिन सब चीज़ों का टाइम होता है। हम ही नहीं, हज़ारों करोड़ों साईं भक्त हैं जो बाबा से कुछ ना कुछ मांगते रहते हैं, क्योंकि वो तो दाता हैं, इसलिए हम उनसे मांगते हैं। बाबा से मैं यही कहूँगी, साईं इतना दीजियो जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूँ, आया ना भूखा जाए। कि साईं हमें इतना देना कि मेरे परिवार, मेरे कुटुंब, मेरे सगे संबंधी सबका पेट भर सकूँ। और जो अगर मेरे घर में अतिथि आया है, उसकी भी मैं उसको भी खिला सकूँ, उसकी भी सेवा कर सकूँ। जब भाव आपके अंदर जागृत होगा, आप लोगों की हेल्प करेंगे, आप कुछ बच्चों की हेल्प करेंगे, बाबा अपने आप आपकी हेल्प करना शुरू कर देंगे। आप अच्छे अच्छे कार्य करिए, बाबा आपके साथ हैं। बहुत सारी ऐसी भक्त हैं जो इतनी परेशान हैं। हमारी साईं भक्त स्वाति जी हैं और मैं स्वाति जी से कहूँगी कि स्वाति जी, मैं कोशिश कर रही हूँ हर चीज़ के लिए और बाबा से बहुत प्रार्थना कर रही हूँ कि आपका परिवार एक हो जाए, आपके परिवार में जो भी परेशानी हो रही है वो बाबा हमेशा आपके अंग संग रहें और आपकी परेशानी हमेशा के लिए टाल दें। कभी आपके ऊपर परेशानी ना आए। जो आपका बच्चा स्कूल नहीं जा पा रहा है, कोशिश करेंगे कि आपका बच्चा स्कूल जाए। तो साईं भक्तों, आप ऐसे लोगों की मदद करो जो बहुत लाचार हैं, जो परेशान हैं, जिसके पास नहीं है उसकी कोई बात नहीं साईं भक्त, क्योंकि जब उनके पास नहीं है तो वो किसी को क्या देंगे, लेकिन जिसके पास है वो तो दे सकते हैं, वो तो लोगों की मदद कर सकते हैं। तो साईं भक्तों, बाबा कहते हैं, बाबा भी यही करते थे। जब बाबा शिरडी में रहते थे, सात साठ बरसों तक बाबा ने वहाँ पर रहे अपनी द्वारका माई में, और बाबा ने सबकी हेल्प करी। जो भी भक्त आता था उसकी मदद करते थे और आज भी बाबा हमारी मदद करते हैं। इतने लोगों के साथ चमत्कार होते हैं, बाबा इतने चमत्कार करते हैं, इतने चमत्कार करते हैं। तो साईं भक्तों, चमत्कार वहीं होता है जहाँ विश्वास है, जहाँ आस्था है, जहाँ बाबा पर अंधविश्वास, बाबा पर विश्वास, वहीं चमत्कार होते हैं। तो साईं भक्तों, मैं आप लोगों से बस इतना ही कहूँगी कि आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, चिंता ना करें। आपकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं बाबा ज़रूर पूरी करेंगे। और मैं बाबा से हाथ जोड़ के और बाबा से रिक्वेस्ट करती हूँ, हे साईं देवा, जितने भी साईं भक्त हैं, जिस भी जगह दुनिया में जो भी भक्त दुखी है, बाबा उन पर कृपा करना। तो साईं भक्तों, आप लोग गरीबों की हेल्प करें, गाय गाय को चारा दें, डॉगियों को दूध दें, पक्षियों को अनाज दें, ऐसे अच्छे अच्छे कार्य करते रहिए। बाबा आपके साथ हैं। बहुत सारे मेरे से भक्त कह रहे थे कि दीदी हमें बाबा के लिए अगरबत्ती वगैरह भेजनी है, तो साईं भक्तों आप बाबा के लिए अगरबत्ती वगैरह भेज सकते हैं मेरे भोले साईं के लिए। तो अगर आपको भेजना है तो मैं आपको एड्रेस दे दूँगी, तो आप बाबा के लिए धूप बत्ती अगरबत्ती भेज सकते हैं। बाकी साईं भक्तों, अगर आपको ये चैनल अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और अगर मुझसे कोई गलती हो गई है तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ। तो ओम साई राम, जय साई राम।